हावरोफिक्स वान प्लस सेवन प्रो हेड़फोन सिंबॉल प्रावलम नमस्कार दोस्तों तो आगर है आप सभी का तेकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपनी वान प्लस के डिवाइस में हेड़फोन सिंबॉल प्रावलम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको हेड़फोन सिंबॉल का प्रावलम है आपने हेड़फोन प्लक किया उसके बाद हेड़फोन को रिमूफ किया और उसके बाद आप ये देख रहे हैं कि आपके जो हेड़फोन का सिंबॉल है जो हेड आने वालों ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएग कोई भी इश्यू ऐसे आ जाते हैं तो दोस्तों आपको क्या करना होगा ठीक है सबसे पहले आप हैटफोन को जोर से जो है प्लक करके देखिए तो रिमूफ करती है आपका हैटफोन का जो सिंबॉल है वो निकल जाएगा ठीक है अभी दोस्तों आप यह करके देखे उसके अब रिस् टार्ट करके देखिए ठीक है फेले तो आप अपने मोबायल का जो हड़ी है है पूर जेक ही उसको आप ह्योग फास मॉट पे जो ही इन्सर्ट किजिए कम फलक कीजिए और उसके वाद उसको अनपलक की जे जो से आपको बाहर में खीच्च के निकालना है आपके headphone jack को तब दोस्तो headphone symbol जो है चले जाते कई वर ऐसा हुआ है ठीक है नॉर्मल याप यह solution करके देख सकते हैं तो अगर इससे काम बन जाते हैं तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो mobile को जो है restart करें ठीक है रिश्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप यहां पर चेक करके देख सकते हैं कि problem solve हुआ है या नहीं हुआ है अगर solve हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो एक एरबर्ट लीजेगा एरबर्ट लेके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो अगर साफ करने के बाद problem solve हो जाते हैं तो अच्छी बाद है लेकिन अगर आपको अभी भी problem हो रहा है अभी आपको दिक्कते हो रहा है तो दोस्तों आप अपने मोबाइल को सेफ मोट पे रिबूट करें उसके लिए पाउर बटन को प्रेशन होल करके रखना है पाउर आफ के स्वीच को दो सिकंड करके रखना है और ओके कर देना है जैसी करेगा आपका मोबाइल सेफ मोट पे रिबूट हो जाएगा उसके बार problem भी fix हो ज सब्सक्राइब जैसे ही अपडेट होगा आपका प्राब्लेम भी वे पर फिक्स हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने headphone symbol problem solve कर सकते हैं complete तरीके से आप दोस्तों यहाँ पर मान दीजिए अभी भी आपको प्राब्लेम आ रहा है तो आप बेकाप रिसेट का प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं अगर आप मोबाइल को इरेस और डेटा कर देते हैं तो भी दोस्तों आपके problem को definitely fix करके ही देगा ठीक है तो यह सारे solution जो कि दोस्तों आप यहाँ पर ट्राइब कर सकते हैं दूसरे दूसरे headphone भी आप ट्राइब करके देख सकते हैं उनके headphone से भी आपका issue fix हो सकते है Bluetooth headphone बगर दोस्तों आप चेक करके देखे अगर connected है तो उनको भी डिस्कनेक कीजिए ठीक है Bluetooth को पहले डिस्कनेक कीजिए उसके बाद आप solution करना शूरू कीजिए तो आज के लिए दोस्तों बस इतना उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसे नहीं होगा तेंक्स रॉचिंग